नमस्कार, Nirman IAS के YOUTUBE चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख the economic devil do not know तथा हिंदू में प्रकाशित लेख the imprint of state juggernaut पर चर्चा करेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं इंडियन एक्सप्रेस का लेख the economy devil do not know. Bharat में पारंपरिक रूप से कभी भी मांग की समस्या नहीं थी, बल्कि इसकी अर्थव्यवस्था हमेशा मांग और आपूर्ति पर निर्भर थी। वर्ष 2001 से वर्ष 2015-16 के बीच स्टील और सीमेंट दोनों को घरेलू खपत क्रमशः 26.3 मिलियन टन एवं 92 मिलियन टन से बढ़कर 81.5 और दो सौ उनहत्तर मिलियन टन हो गई। इसी अवधि के दौरान यात्री वाहनों की वार्षिक बिक्री चौगुनी, जबकि दोपहिया वाहनों के मामले में 4.5 गुना और वाणिज्यिक वाहनों के लिए 5 गुना तक बढ़ी। इसके अलावा वर्ष 2000 से वर्ष 2016 तक कुल हवाई यात्रियों की संख्या लगभग 10 गुना और टेलीफोन कनेक्शनों की संख्या 30 गुना की लंबी छलांग देखने को मिली। मांग की कमी से मुद्रास्फीति निचले स्तर पर। आइए जानते हैं ये क्या है। 90 के दशक के दौरान वार्षिक खुदरा खाद्य मुद्रास्फीति उच्च थी और 2006-7 से 2015-16 तक के 10 वर्षों में मुद्रास्फीति की औसतन दर 9.8% थी। पिछले दो वर्षों में मुद्रास्फीति 3% के आसपास रही है। इस प्रकार भारत में लगातार घट रही मुद्रास्फीति आने वाले समय में अर्थव्यवस्था के लिए परेशानी का सबब बन सकती है। अर्थशास्त्रियों के मुताबिक कम होती मुद्रास्फीति मांग में आई कमी की ओर इशारा करती है। अगर लगातार 8 तिमाहियों तक मुद्रास्फीति घटती है तो इसका सीधा अर्थ खपत में गिरावट आने से है। आंकड़े बताते हैं कि पिछले 9 महीनों में भारत की खुदरा मुद्रास्फीति लक्षित 4% से भी काफ़ी कम रही। पिछले महीने यह 2.9% थी। बीते साल अक्टूबर 2018 में 6.24% के बाद ये लगातार सातवां महीना है जब मूल मुद्रास्फीति दर घटी है। इससे साफ संकेत मिलते हैं कि ग्राहकों की मांग में कमी आई। पिछले 2 साल से खाद्य मुद्रास्फीति कम हो रही है और गैर खाद्य मुद्रास्फीति बढ़ रही है, जो यह संकेत देता है कि ग्रामीण क्षेत्र की आय शहरों में पहुंच रही है। यह ग्रामीण अर्थव्यवस्था के लिए शुभ संकेत नहीं है। लंबे समय से खाद्य विघटन के कारण ग्रामीण विकास दर में कमी आई है, जिसके कारण किसानों की आय घटी है। आय में गिरावट का सीधा असर लोगों की खर्च करने की क्षमता और मांग पर हुआ है। क्या मांग में कमी विमुद्रीकरण और जीएसटी का परिणाम है? आइए इस पर प्रकाश डालते हैं। कई अर्थशास्त्रियों का मानना है कि देश में मंदी की शुरुआत नोटबंदी से ही हो गई थी। नोटबंदी अर्थव्यवस्था के लिए ठीक नहीं थी और सरकार इसे गलत मानने को तैयार नहीं है। अभी तक मध्यम सूच अभी तक मध्यम सूक्ष्म व लघु उद्योग एमएसएमई इससे उबर नहीं पाए हैं। Goods and service tax GST बहुत अच्छी नीति है, लेकिन सरकार ने इसे बिना तैयारी के प्रभावी किया, जिसका असर एमएसएमई सेक्टर पर पड़ रहा है। इसके अलावा देश के किसी भी सेक्टर में विदेशों से कोई बड़ा निवेश नहीं हो रहा है। जब प्राइवेट सेक्टर में निवेशक यह समझने लगे कि उनके निवेश से लाभ नहीं होगा तो वे निवेश करने से बचते हैं। परिणाम स्वरूप इससे नए रोजगार पैदा नहीं होते। जब नए रोजगार नहीं आएंगे तो लिक्विड मनी का प्रवाह भी धीमा हो जाएगा। रियल एस्टेट और ऑटो सेक्टर की स्थिति का आकलन भी यह संकेत करता है कि देश में मंदी है। इसमें पहला रियल एस्टेट है, जहां फ्लैट मकानों के दाम गिर रहे हैं। बिल्डरों ने बैंकों से भारी ऋण लेकर फ्लैट तो बना लिए, लेकिन अब बिक्री नहीं होने के कारण उन पर ब्याज का बोझ बढ़ गया है। उनका लागत मूल्य भी नहीं निकल रहा है। दूसरी ओर गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाओं एनबीएफसीज की हालत बैंकों से ज़्यादा खराब है। I L and F S और डी एच एफ एल जैसी कंपनियों को भारी नुकसान हो रहा है। इसकी वजह से सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाले एमएसएमई सेक्टर में काम करने वाली छोटी-छोटी कंपनियों को मिलने वाला फाइनेंस कम अथवा बंद हुआ। इससे भी कारोबारी गतिविधियां ठप हुई हैं। साल 2018 के अंत तक भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए जो परस्पर विरोधी संकेत आ रहे थे वे अब साफ हो चुके हैं। हर तरह के आर्थिक संकेतों से अब स्पष्ट होने लगा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में सुस्ती या मंदी की आहट है और हालात दिनों दिन बदतर होने की आशंका भी दिख रही है। वाहन उद्योग गहरे संकट में, आइए इस पर प्रकाश डालते हैं। उद्योग अर्थव्यवस्था का सबसे मजबूत पहिया माना जाता है क्योंकि यह बड़ी मात्रा में रोजगार सृजन का कारक होता है। इसमें कमी का मतलब रोजगार का घटना। आंकड़े बताते हैं कि कार की बिक्री वित्त वर्ष 2017 के सालाना 9.2% और 2018 के 7.9 की तुलना में 2019 में महज 6.3% ही रही है। मांग में कमी की वजह से ही अप्रैल में कारों की बिक्री में करीब 17% की कमी आई है, जो 8 साल की सबसे बड़ी कमी है। कार के अलावा दोपहिया वाहनों और ट्रैक्टर की बिक्री भी घटी है। इतना ही नहीं, गैर तेल, गैर सोना, गैर चांदी और कम कीमती व अर्ध कीमती पत्थरों के निर्यात में भी बीते 4 महीने में कमी दर्ज हुई है। जीडीपी के निर्यात में हिस्सेदारी भी वित्त वर्ष 2014 के 25.4 की तुलना में 2019 में 19.7 पर पहुंच गई है। उद्योग जगत में मंदी के चलते हाल ही में वाहनों की बिक्री में भारी गिरावट के बीच वाहन डीलरों द्वारा पिछले 3 महीनों में 2 लाख लोगों की छंटनी की गई है।
Federation of automobile dealers association FADA द्वारा कहा गया कि निकट भविष्य में स्थिति में सुधार की संभावना नहीं दिख रही है, जिसकी वजह से और शोरूम भी बंद होने की स्थिति में है। अभी ज़्यादातर छटनियां फ्रंट एंड बिक्री में हो रही है, लेकिन सुस्ती का यह रुख अगर लगातार जारी रहा तो तकनीकी नौकरियां भी प्रभावित हो सकती हैं और फिर निकट भविष्य में छटनी का सिलसिला जारी रह सकता है। वहीं ऑटो सेक्टर की कंपनियों के फायदे पर असर पड़ने और उपभोग की मांगों में सुस्ती रहने के कारण ऑटो उद्योग का उत्पादन और घटने की संभावना बनी हुई है, जिसके फलस्वरूप उद्योग क्षेत्र में श्रम करने वालों पर बेरोजगार होने का खतरा भी मंडराने लगा है। वहीं उद्योग जगत से जुड़े लोगों द्वारा बताया गया है कि वस्तु एवं सेवा कर अधिक होने और कृषि क्षेत्र में संकट होने के साथ ही सैलरी और श्रम की कमी होने के कारण उद्योग जगत में मांग में सुस्ती बनी हुई है, जिसके कारण हर महीने बिक्री में कमी होती जा रही है। ऐसे में सरकार को वाहन उद्योग को राहत देने के लिए जीएसटी में कटौती जैसे उपाय करने चाहिए। ध्यान रहे, भारत के जीडीपी में सात फीसदी हिस्सा वाहन उद्योग का है और हर साल इससे एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए का कर राजस्व आता है। ऑटो सेक्टर की स्थिति का सीधा संबंध व्यापक आर्थिकी से है। रोजगार घटने और खर्च बढ़ने के कारण बचत में भी कमी आई है। ऐसे में लोगों, खासकर युवा ग्राहकों द्वारा बड़े पैमाने पर वाहनों की खरीद कर पाना मुश्किल है। ग्रामीण और कस्बाई इलाकों में कृषि संकट और छोटे कारोबारों के कमजोर होने जैसे विभिन्न वजहों से आमदनी कम होने से हर तरह की मांग पर नकारात्मक असर पड़ा है। ऐसे में सरकार, उत्पादक, निवेशक और नीति निर्धारकों को वाहन उद्योग के आसन्न संकट पर गंभीरता से विचार करना होगा ताकि अर्थव्यवस्था की बढ़त को कायम रखा जा सके। आगे की राह देखते हैं क्या होनी चाहिए। कोई भी इकॉनमी चार तरह के इंजनों के बलबूते दौड़ती है। पहला, निजी निवेश यानी नई परियोजना में निजी क्षेत्र का निवेश। दूसरा, सार्वजनिक खर्च यानी बुनियादी ढांचे और विकास परियोजनाओं में सरकार द्वारा किया जाने वाला निवेश। तीसरा, आंतरिक खपत यानी वस्तुओं और सेवाओं की खपत। और चौथा, बाह्य खपत यानी वस्तुओं एवं सेवाओं का निर्यात। अर्थव्यवस्था को बेहतर तरीके से संचालित करने के लिए सरकार को इन्हीं चार कारकों पर ध्यान देना चाहिए। आइए देखते हैं इस आर्टिकल से संबंधित मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। भारत में अर्थशास्त्रियों का मानना है कि भारत की अर्थव्यवस्था के फंडामेंटल मजबूत हैं, परंतु फिर भी तात्कालिक परिस्थितियां मंदी के संकेत दे रही हैं। कारणों की पड़ताल के साथ वैश्विक मंदी के संदर्भ का भारतीय बाजार पर पड़ने वाले प्रभावों की चर्चा कीजिए। आइए देखते हैं आज का दूसरा आर्टिकल। इसे हमने द हिंदू से लिया है, the imprint of state juggernaut.
संदर्भ क्या है, आइए जानते हैं। संसद के हाल ही में संपन्न बजट सत्र को आधिकारिक प्रवक्ताओं ने काम के घंटों के साथ साथ प्रदर्शन के मामले में अभूतपूर्व माना है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने 6 अगस्त को सदन की कार्यवाही को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करते हुए कहा कि यह उन्नीस सौ बावन के बाद सबसे स्वर्णिम सत्र रहा। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या विधायी कार्रवाई हुई। संसद के दोनों सदनों का लगभग आधा समय विधायी कार्यवाही पर खर्च किया गया था। संसद को कुछ विधेयकों को पारित करने के लिए श्रेय दिया जाता है जिसमें व्यापक सहमति देखने को मिली, जैसे कि मानवाधिकार संरक्षण संशोधन विधेयक, यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण संशोधन विधेयक, उपभोक्ता संरक्षण विधेयक और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश संख्या संशोधन विधेयक। हालांकि इस पर सवाल उठाए गए हैं कि जिस तरह से उन्हें फ्रेम किया गया था, जिस तरीके से आगे बढ़ाया, क्या वह उचित तरीका था? हालांकि दोनों सदनों द्वारा पारित किए गए कई विधेयकों में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच गहरा मतभेद व विभाजन दिखा। इनमें प्रमुख है तीन तलाक विधेयक, सूचना का अधिकार संशोधन विधेयक, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम संशोधन विधेयक और श्रम कोड से जुड़ा हुआ विधेयक। लोकसभा द्वारा पारित किए गए कुछ विधेयक जैसे कि अंतरराज्य नदी जल विवाद संशोधन विधेयक 2019, सरोगेसी विनियमन विधेयक 2019, ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण विधेयक 2019 और डीएनए प्रौद्योगिकी उपयोग और आवेदन विनियमन विधेयक 2019 जैसे विधेयकों पर काफ़ी अच्छी बहस और चर्चा देखने को मिली। दोनों सदनों द्वारा पारित किए गए मोटर वाहन संशोधन विधेयक जैसे कई विधेयक राज्यों की शक्तियों पर असर डालते हैं और केंद्र की शक्तियों को सुदृढ़ करते हैं। खासकर लोकसभा के अंतिम कार्य दिवस पर पारित किया गया जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक भारतीय संघवाद को पुनः चर्चा में ला देता है। आइए देखते हैं संसदीय कार्यप्रणाली की उत्पादकता एवं गुणवत्ता सुधारने के क्या-क्या उपाय हैं। पहला, संसदीय समितियों के महत्व को स्थापित करना चाहिए। इससे विधेयक के पारित होने से पूर्व उस पर व्यापक विचार विमर्श को बढ़ावा मिलेगा तथा बैक बेंचर सांसदों को भी अपना दृष्टिकोण रखने का मौका मिलेगा। दूसरा, संसदीय अनुशासन को संसद सदस्य बनने की योग्यता एवं संसदीय अनुशासनहीनता को निर्योग्यता से जोड़ा जाए ताकि अनुशासन एवं शिष्टाचार को बढ़ाया जा सके। ऐसे संसदीय नैतिकता मानक तय करने चाहिए ताकि उनका उल्लंघन करने पर जांच सुनिश्चित की जा सके। इसके अलावा संसदीय शिष्टाचार तथा संसद में काम करने के तरीकों के बारे में अवगत कराने के लिए पाक्षिक सम्मेलन, कार्यशाला तथा प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए। तीसरा, संसद में बार-बार गतिरोध न हो और इसका कामकाज सुचारू रूप से चले, इसके लिए संविधान में संशोधन करके यह अनिवार्य किया जाए कि लोकसभा के लिए 120 दिन और राज्यसभा के लिए साल में कम से कम 100 दिन कामकाज हो। अगर इससे कम काम होता है तो उसे गैर कानूनी करार दे दिया जाए। इससे राजनीतिक दलों की जवाबदेही बनेगी। जब कामकाज के दिन तय हो जाएंगे तब सांसदों को बहस करनी ही होगी, आंकड़े जुटाने होंगे और अपने क्षेत्र की जनता को जवाब देना होगा।
चौथा, सांसदों के पास रिसर्च स्टाफ की उपलब्धता बढ़ानी चाहिए, जिससे वे व्यक्तिगत स्तर पर विशेषज्ञ सलाह प्राप्त कर सकें। इससे उनके सुझाव एवं दृष्टिकोण में अधिक व्यापकता का प्रसार होगा। इसके अलावा सत्ता पक्ष के साथ साथ विपक्ष को जवाबदेह बनाने के लिए एक आचरण संहिता बनाई जानी चाहिए। पांचवा, एंटी डिफेक्शन कानून में आवश्यक संशोधन किया जाना चाहिए, जिससे सांसदों को पार्टी लाइन से हटकर स्वतंत्र रूप से अपनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिले। आइए देखते हैं इस आर्टिकल से संबंधित मुख्य परीक्षा का प्रश्न क्या है। संसदीय कार्य प्रणाली में सुधार की आवश्यकताओं को रेखांकित करते हुए संसदीय समितियों और उप समितियों की कार्यविधि पर चर्चा कीजिए। हमें उम्मीद है कि हमारा यह प्रयास आपके विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में मददगार साबित होगा। हम भविष्य में भी आपके लिए इस प्रकार के टॉपिक लाते रहेंगे। Nirman IAS YouTube channel को सब्सक्राइब एवं लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।